बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और आज के इस लेक्चर के अंदर आपको AI बेस्ड सॉफ्टवेयर बनाने सिखाए जाएंगे या सिंपल सॉफ्टवेयर बनाने सिखाए जाएंगे, जिसकी बेस पे आप आगे फ्यूचर में जाके अपने सॉफ्टवेयर्स को बेच भी सकते हैं। तो ज़ाहिर बात है, मैंने आपको पिछले लेक्चर्स के अंदर प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग जितनी अच्छे तरीके से समझाई है, अगर आप उसमें अमल करके अपना प्रॉम्प्ट डिज़ाइन करते हैं और उस प्रॉम्प्ट के थ्रू कुछ भी पूछना चाहते हैं, अपने चैट जीपीटी से हो गया, क्लाउड AI से हो गया, बार्ड से हो गया, बिंग AI से हो गया, किसी से भी कुछ भी पूछना चाहें, आपका सॉफ्टवेयर रेडी हो जाएगा। तो आज हम वही काम करने वाले हैं और लाइन बाय लाइन अपने पूरे पहले सॉफ्टवेयर को स्ट्रक्चर करेंगे, फिर अपना प्रॉम्प्ट लिखेंगे। प्रॉम्प्ट लिखने के बाद हम देखेंगे कि किस तरीके से वो पूरे का पूरा सॉफ्टवेयर जो है हमारा बिल्डअप होता है और उस सॉफ्टवेयर के थ्रू हम किस तरीके से काम करने वाले हैं। क्योंकि हम data science और AI की बेस पे काम कर रहे हैं, तो आज का जो सॉफ्टवेयर होगा उसकी मेन जिस्ट जो होगी वो बेसिकली लिंक अप करेगी हमारे AI सॉफ्टवेयर के साथ। यानी कि आज हम एक छोटा सॉफ्टवेयर बनाने वाले हैं कि आप EDA कैसे कर सकते हैं बाय मेकिंग ए सॉफ्टवेयर। एक सॉफ्टवेयर हो जिसके ऊपर आप अपनी फाइल अपलोड करें, ऑटोमेटिकली आपको EDA करके पकड़ा दें। That is the main aim. बड़ा क्विक सॉफ्टवेयर है और ये बनाने वाले हैं। और इसके पहले आपको दो तीन चीज़ें आपके गोश गुजार कर दूं कि जब आप एक सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो उसके अंदर आपको काफ़ी चीज़ों को मद्देनज़र रखना होता है, तो उन चीज़ों को भी डिस्कस किया जाएगा कि कौन कौन सी चीज़ें हैं और आपको पता होना चाहिए कौन कौन सी लाइब्रेरीज हैं, ताकि जब आप बात करें इन चीज़ों के बारे में सो आपको पता हो कि यार अच्छा हमने टिंकर के बारे में बात करनी है, हमने फलां जी ओ आई के लिए फलां फलां लाइब्रेरी है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो उसकी बेस पे आप अपना पूरे का पूरा सॉफ्टवेयर जो है सो डेवलप करने वाले हैं। और इस लेक्चर के बाद इंशाल्लाह आप अपने आइडिया से बेस पे आज बैठे बैठे दो सॉफ्टवेयर्स और बिल्ड करेंगे which are very small ones. Idea मैंने सोचे हुए हैं, कुछ आप, आप उसमें ऐड करेंगे आइडियाज को, and then we will see कि इंशाल्लाह यहाँ पे सॉफ्टवेयर बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। ठीक है जी, तैयार हैं आप लोग? होपफुली तैयार होंगे, नहीं तैयार तो कोई नहीं, तो हम दस दिन की में तैयार होना है। एंड here we are, ये है जी आपके सामने चैट जीपीटी। चैट जीपीटी आपके सामने है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो क्लाउड AI के नाम से एक है जो मैंने आपको बताया था, ये नहीं आपके पास चलता तो पोई डॉट कॉम आप उस पर चले जाएं, वहां पे टोटल हर एक चीज आपके पास इस तरीके से सामने आ जाती है। तो पोई के ऊपर सारे के सारे सॉफ्टवेयर फ्री में आपको अवेलेबल हैं। आप जिस भी चैट के बारे में, चैट बोर्ड के बारे में नई बात करना चाहें वो आप चला सकते हैं। तो यहाँ पे क्लाउड इंस्टेंस भी है and there are many other bots as well जो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो पोई डॉट कॉम का अगर आपका अकाउंट है सो आप क्लाउड AI को वहीं पे एक्सेस कर सकते हैं। जिनके पास नहीं है ये अकाउंट, वो अगर उनके पास क्लाउड नहीं चल रहा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग परेशान थे कि क्लाउड AI हमारे पास नहीं चल रहा, तो पोई डॉट कॉम पे चले जाएं। ठीक है, so there are many alternatives, आपने सिर्फ सर्च करना होता है विदाउट कंप्लेनिंग। हमारा आज का जो सॉफ्टवेयर मैंने आपको बताया, हम एक सॉफ्टवेयर बनाएंगे यूजिंग Python.
ठीक है। और उससे पहले जो काम है हम ये देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप एक सॉफ्टवेयर की ग्राफिकल यूजर इंटरफेस बनाते हैं। सो, सबसे पहले मैं देखूंगा GUI libraries in Python. GUI का मतलब होता है graphical user interface, graphical user interface यानी कि ये जो हम गूगल क्रोम को यूज कर रहे हैं, ये जो माउस में लेके जा रहा हूँ, क्लिक कर रहा हूँ, ड्रैग कर रहा हूँ, ये सारी की सारी चीजें गुई के थ्रू हो रही हैं। तो हम क्या करेंगे, कुछ लाइब्रेरीज यूज करेंगे जिनमें पाई क्यूटी है, पाई सिंपल गुई है और टिंकर। इसको किंटर भी बोलते हैं काफी, तो आपका अपनी मर्जी है जो भी बोलना है, टिकिंटर भी बोल दें, सो डजेंट मैटर, जब तक आपको काम करने का पता है दैट्स मोर देन इनफ। अगर आप इन लाइब्रेरीज की डॉक्यूमेंटेशन देखेंगे तो आपको और भी अंदाजा हो जाएगा कि ये लाइब्रेरी कैसे काम करती है। So I will provide an idea, और आइडिया को लेके हम पूरा प्रॉम्प्ट लिखेंगे और इंशाल्लाह इसके ऊपर काम करेंगे। मैं जीपीटी फोर पे पहले काम करूंगा, फिर क्लाउड पे लिखूंगा वही, फिर वही पोई पे आप लिख सकते हैं, और इसी चीज को आप गूगल बार्ड पे भी लिख सकते हैं। And there was another one called Llama two. अगर आप परप्लेक्सिटी लेमा परप्लेक्सिटी पे जाएं तो ये लेमा टू को यहाँ पे भी यूज कर सकते हैं, but I will write down here. So मैं बोलूंगा एक्ट एज अ, मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूं, एज अ सॉफ्टवेयर डेवलपर। हमने बता दिया कि भाई तुम्हारा रोल क्या है चैट जीपीटी को, समझ आ गई बात की। Act as a software developer, आप यही प्रॉम्प्ट अपने पास स्पेशल लिख के भी रख सकते हैं। फिर मैं अगली चीज बताने लगा हूं क्यों, ये हमने बोला कि तुमने क्या करना है, हु आर यू। फिर हमने बताना है make show me a complete code written in Python, make a software using GUI libraries like Tkinter मैं लिख देता हूं बेसिकली जो मुझे फेमस लगती है, make the best GUI ever, the software should perform EDA analysis of given data set using pandas profiling। ठीक है, आपको पता है ना वो एक क्लिक में आपको पांडास प्रोफाइलिंग जो है वो करके दे देती है। फिर इसके बाद these are steps to be followed। पहला लिखता हूं मैं जी, first one is ask user to upload the data. Upload के स्पेलिंग मेरे हमेशा गलत हो जाते हैं, मेरा ए वाला हाथ ज्यादा तेज चलता है ओ की बजाय। If user wants, ask user to select the sample data from given options. Number three, given options should fetch data from sns dot load data set. ठीक है, ये आपको पता है, आप करते आए हैं, सिर्फ हम उसको जुबान डिफरेंट दे रहे हैं। टिप्स कोमा टाइटैनिक एटसेट्रा। ठीक है, add a button to run EDA analysis by pandas profiling. Show final output in a browser if user ask. Give user a check button as well. ठीक है, ये मैंने कुछ चीजें लिखी हैं, फिर एंड पे मैं कह देता हूं my aim is to develop this software for beginners who want to quickly do EDA for their data set. Show me complete code. अब एक और चीज लगाने लगा हूं, do not disappoint me by giving error in the code. समझ आई बात की? तो आप बातें ही कर रहे हैं। सो सम ये होता है नेगेटिव प्रॉम्प्ट। मैंने आपको बताया था ना, एक पॉजिटिव प्रॉम्प्ट होता है, एक नेगेटिव। पॉजिटिव का मतलब क्या लेना है, नेगेटिव का मतलब क्या नहीं चाहिए। तो नेगेटिव को आप इस तरीके से लिख सकते हैं। अब ये मैं सारा प्रॉम्प्ट कॉपी कर रहा हूं, इसको मैं रन करता हूं यहाँ पे। लेट्स सी क्या करता है। क्लाउड पे मैं रन करता हूँ, लेट्स सी ये क्या करता है। पोए डॉट कॉम के ऊपर जो क्लाउड है उससे रन कर सकते हैं, या मैं यहाँ पे पोर्ट कोई और चूज कर लेते हैं, लेमा टू कर लेते हैं सेवेंटी बी वाला। मैं इससे पूछता हूँ, परप्लेक्सिटी लैब्स पे भी लेमा टू है, तो मैं यहाँ पे सेवेंटी बी वाला ही सिलेक्ट कर लेता हूँ, इससे पूछ लेता हूँ एंड सो ऑन। ये मैंने चार बॉट से डायरेक्टली पूछा, आपके पास जो भी अवेलेबल है you can go with that. अब क्लाउड AI यूके यूएस में अवेलेबल है, लेकिन आप ओपरा के वीपीएन के थ्रू यूज कर सकते हैं। चलो नहीं कर सकते, मान लीजिए जी आपकी बात, आप कहते हैं नहीं होता यूज, तो मैंने बता दिया ऑलरेडी पोए डॉट कॉम से आप क्लाउड को एक्सेस कर लेना। योर बॉट्स पे जाके ये पड़ा है क्लाउड है, ये इंस्टेंट है, ये क्लाउड कंप्लीट वाला है, ये लिमिटेड एक्सेस के साथ होगा बट स्टिल इट्स फाइन। ये इंस्टेंट है, दोनों में से कोई भी यूज कर लें। सो, uh, काम करना चाहिए बंदे को, बाकी हो जाता है सारा कुछ। लेकिन जी मेरे पास कोड्स आना स्टार्ट हो गए, ये पड़े हैं सारा कोड इसका।
और बाकी कोड अलग से है, ठीक है। अब आपने करना क्या है, आपने गौर से देखना है कि कोड कैसा है, ये चेक करें। उसने किन, जो टिकिंटर जिसे मैं बोल रहा हूँ या टिकिंटर लाइब्रेरी है उसको इंस्टॉल करके उसको इंपोर्ट किया और उसके अंदर से डिफरेंट चीजें निकाली हैं। फिर वेब ब्राउजर को इंपोर्ट किया, सो ऑन एंड सो फोर्थ। उसने ये कोड लिख दिया, डिफाइन किया EDA app का क्लास। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अंदर ये चीजें होती हैं। बाय द वे अगर नहीं पता आपको तो डोंट वरी अबाउट दैट, हमें प्रॉम्प्ट का पता होना चाहिए। Everything is done by the bot as well. तो इसके अंदर फर्दर फंक्शंस को डिफाइन करके उसने मेन को यहाँ पे लूप में ले आया। सो हमारा जो है वो कोड रन कर जाएगा। उन्होंने बोला है कि make sure you have these libraries, तो ये रिक्वायरमेंट की फाइल भी आपके पास आ गई, ठीक है। So it's up to you now कि किस तरीके से हम चीजों को बॉट के अंदर लिखते हैं और कैसे उसको लेके आते हैं। मैं आपको सेम प्रॉम्प्ट सेंड कर रहा हूँ चैट के अंदर, अगर अलाउ हुआ मुझे यहाँ पे लंबे मैसेज भेजना, ऑब्वियसली सेंड हो गया, लेकिन कॉपी का ऑप्शन शायद ना आए, तो इस वजह से आपको डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर ऑल लेक्चर्स के अंदर ये अभी मैंने भेज दिया पूरा प्रॉम्प्ट। आप इसको अपने तरीके से मॉडिफाई करेंगे और इसको रन करेंगे खुद से, ठीक है। और यही चीज मैं यूट्यूब पे नहीं भेज सकता जो लाइव मैं चला रहा हूँ आज, ताकि आपको लेक्चर मिल जाए, but I can put that thing into description hopefully. तो अभी आप अगर डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको ये प्रॉम्प्ट मिल जाएगा। प्रॉम्प्ट, यस, डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया। अच्छा, अब आपकी मैंने माइंड कैपेबिलिटी चेक करनी है जो मेरे साथ इतने दिनों से AI का कोर्स कर रहे हैं कि ये ऐप कैसे चलनी है। आपने कोड उठाना है, एक environment बना लेना है पहले सॉफ्टवेयर के नाम से, उसके अंदर ये लाइब्रेरीज इंस्टॉल कर लेनी है और फिर आपने इस कोड को रन करना है। कैसे रन करना है मैं अभी आपको बताता हूँ। ऊपर जो प्ले का बटन आ रहा होता है, आ रहा होता है ना प्ले का बटन, या नहीं आ रहा? अब ये ना कहिएगा कि हमारे नहीं आ रहा। चले मैं आपको थोड़ा सा इसका डेमो भी देता हूँ। ये जनाब आपके सामने मेरी स्क्रीन शेयर हो रही होगी, राइट, ये वाली। अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर कोशिश करके समझते हैं चीजों को। क्या ख्याल है?
बाय द वे, किसका लाइफ का आज पहला सॉफ्टवेयर बनने जा रहा है? अब में से कोई बता सकता है कि मैंने पहले भी बनाए हैं, या आप में से कितने लोग हैं जो कहते हैं कि आज हमारा लाइफ का पहला सॉफ्टवेयर बनने जा रहा है? मतलब आपके हाथों, जारी बात है, there might be many people out there, लेकिन बताता कोई कोई है। सो जितने बताते हैं उनकी सुनते हैं। सही हो गया। अच्छा जी, सबसे पहला काम मैंने क्या करना है, मैंने यहाँ पे बल्कि एम एल ऐप की बजाय ऐप्स के अंदर की बजाय कोड के अंदर जाके ये सॉफ्टवेयर के अंदर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ EDA software, ठीक है, डॉट पी वाई, पाई की फाइल बनानी है आपने, ठीक है। मैंने ये फाइल क्रिएट कर ली। अब इस फाइल के बनाने के बाद आपने सबसे पहला जो काम करना है वो ये है, गौर कीजिएगा, आपने सबसे पहले ये टोगल बटन पे चले जाना है। मैंने आपको पहले भी बताया था because I am using Mac, तो आपके पास ये बटन होगा और यहाँ से आपने कमांड प्रॉम्प्ट चलाना है। मैं जी एस एस क्यों चला रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास मैक है इस वक्त। सो, आपने यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट आएगा आपके पास। आपने मिनी कोंडा का environment जो आपके पास है, कोंडा एक्टिवेट, मेरे पास है softwares underscore E N V, I think so, yes, मेरा ये environment है। आपके पास जो भी होगा आपने वहां पे उस environment को बना लेना है और उसके अंदर इंस्टॉलेशन कर लेनी है। मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है और उसके अंदर कौन-कौन सी इंस्टॉलेशन करनी है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। Then I have to go towards जहां पे मेरी ये वाली फाइल पड़ी हुई है, ठीक है। वो फाइल मेरी पड़ी है कोड्स के अंदर, सॉफ्टवेयर्स के अंदर, यहाँ पे ये फाइल पड़ी हुई है मेरी। एज कैलकुलेटर है, EDA app है और EDA software है, ठीक है। तो EDA software मेरा यहाँ पे पड़ा है, मैं वहां पे पहुंच गया हूँ। Now the next part is to install the libraries जो उसने मुझे बोला है। मैं यहाँ पे उसे वैसे पेस्ट कर रहा हूँ, pip install pandas, seaborn, pandas profiling and tkinter या किंटर, ठीक है। और उसने मुझे बताया कि किंटर वर्जन ये वो अवेलेबल नहीं है because we have to install this as TK, pip install TK, सही है। तो मेरे पास ऑलरेडी पड़ी है। यहां तक क्लियर होगी बात? आपके पास बाकी सारी होंगी ऑलरेडी, आपने सिर्फ किंटर को इंस्टॉल करना है, ठीक है। अब मैं जो चैट जीपीटी फोर वाला कोड है उसे कॉपी करता हूं, कॉपी करके यहां पे करता हूं पेस्ट, पेस्ट करके कंट्रोल एस किया, यहां से environment अपना सेलेक्ट किया और सॉफ्टवेयर वाले environment में चला गया जिसके अंदर मैंने इंस्टॉलेशन की है। यहां पे आपका सॉफ्टवेयर वाला environment एक्टिवेट होना चाहिए, सही है। आप Python एमएल वाला भी कर सकते हैं और उसके अंदर टिंकिंटर और पांडास प्रोफाइलिंग इंस्टॉल हो जाती है। अदरवाइज I know that कि कॉन्फ्लिक्ट्स काफी आते हैं। करने के बाद क्लिक here, ये यहां से रन होगा और आपके पास एक खूबसूरत सा जी यू आई इंटरफेस आ जाएगा। लाइक मैं अभी आपको दिखाता हूं, ये मेरे पास एक इंटरफेस आ चुका है।
चेक करें कितने मिनट लगे हमें इसके काम करने के लिए, मैक्सिमम तीन चार मिनट। ये छोटा सा इंटरफेस आ गया, ये इसको ग्राफिकल यूजर इंटरफेस बोलते हैं। अब इसके अंदर या तो आप अपलोड डेटा करें, मैं उस पर क्लिक करता हूं तो मेरे पास डेटा अपलोड की ऑप्शन आ जाएगी, या मैं यहां से सैंपल डेटा सेलेक्ट कर लेता हूं। मैं टिप्स का डेटा सेलेक्ट करता हूं, ओपन इन ब्राउजर पे क्लिक करता हूं एंड रन ईडीए कर देता हूं। ये ईडीए हो रहा है उसका, वो उसने बोला कि मैंने इसकी रिपोर्ट बना दी है and everything is there. Let's see कहाँ पे रिपोर्ट बनाई है। मैं आपको अपनी स्क्रीन दूसरे वाली दिखाता हूँ हियर, और मैं यहाँ पे वापस जाता हूँ एंड होपफुली आपके पास ये रिपोर्ट पड़ी होगी। ये आपके पास ईडीए की रिपोर्ट पड़ी हुई है, ये चेक करें, ठीक है। तो आप इसको एचटीएमएल के अंदर इस तरीके से ओपन कर सकते हैं। तो ये ईडीए आपका विद इन फ्यू सेकंड्स हो गया है, सही है। एचटीएमएल की फाइल उसने फाइनल बना दिया आपको। तो यहाँ पे आपके पास ईडीए पड़ा हुआ है सारे का सारा, अलर्ट्स कौन कौन सी हैं, ओवरव्यू कौन कौन सा है, वेरिएबल्स कौन कौन से हैं, so on and so forth. अगर आप गौर करें तो पांडास प्रोफाइलिंग इसने रन करके दे दी है, सही है। सो, आपने सिर्फ उसको रन करना है, उस कोड को रन करने के बाद आपके पास सारा कुछ इस तरीके से एचटीएमएल की फाइल के अंदर बन जाता है। और यूजुअली ये एचटीएमएल की फाइल आपके उसी फोल्डर के अंदर बनती है, अदरवाइज समटाइम्स यही फाइल आपकी उस फोल्डर के अंदर नहीं बनती, ये आपकी मेन डायरेक्टरी के अंदर बन जाती है जहां पे आपकी वर्किंग डायरेक्टरी है, सही है, सॉफ्टवेयर के अंदर जाके। अच्छा, अगर आप इसी चीज को एक इमेज फाइल के अंदर कन्वर्ट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जैसे एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटेबल फाइल जैसे बनती हैं, ये मेरी फाइल वैसे ही बननी चाहिए। तो आप क्या कहेंगे, इसको बोलेंगे, यहाँ पे देखिएगा, मैं यहाँ पे इसे बोलता हूँ thank you for the code, I would also like to ask you how to make, how to compile this into a stand alone Windows and Mac software, क्योंकि मैक भी है हमारे पास, तो दोनों तरीके से देख सकते हैं आप। तो ये आपको कुछ कोड बताएगा कि इस तरीके से चलें, पाई इंस्टॉलर के थ्रू आप चलेंगे, ठीक है, पिप इंस्टॉल पाई इंस्टॉलर वो करेंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, you can run this command, इस स्क्रिप्ट को वो रन करेगा और एक फाइल के अंदर उसे कंबाइन करके आपको दे देगा, ठीक है। अगर आपने विंडो के अंदर करना है तो you have to write this like that, और अगर आपने मैक के अंदर करना है so you have to run in a different way. और इस तरीके से आपके पास ये प्रॉपर तरीके से एक सॉफ्टवेयर बन जाएगा। हम इसको रन करके देखते हैं जो इसने बताया अभी यहाँ पे, फिर दोबारा आते हैं वापस और इसको ए टू जी दोबारा देखेंगे। मैं इसको थोड़ा सा वापस ले जाता हूँ, यहाँ पे जाते हैं हम जहाँ पे पहले थे। मैं इसको क्लोज करता हूँ सॉफ्टवेयर को, जैसे हम ऐप को बंद करते हैं ना, आप इसको भी वैसे ही बंद कर सकते हैं, ठीक है। या तो आप उस ऐप को ही बंद कर दें या यहाँ से भी कर सकते हैं। सो मैं दोबारा से यहाँ पे जाता हूँ। अच्छा, C D resources codes softwares, यहाँ पे आते हैं। अब मैं क्या करने वाला हूँ, पिप इंस्टॉल पाई इंस्टॉलर, ये उसने लाइब्रेरी बोला है, ये मेरे पास ऑलरेडी पड़ी हुई है सॉफ्टवेयर्स के अंदर। अब अगला काम उसने क्या बोला था कि आप क्या करेंगे, जो आपका स्क्रिप्ट का फाइल है ना, उसको आपने इस कोड के थ्रू रन कर देना है। मैं इस कोड को ही कॉपी करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि कौन सा कोड उसने बोला था। मैं यहाँ से थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको नजर आए। मैं इसको कोड को लिखता हूँ। अब जो मेरे कोड का नाम है, सिर्फ मैंने वो देना है यहाँ पे। वो कोड का नाम क्या है, अ, इसको बोलते हैं हम E D A underscore software dot py। ये प्रॉपर आपकी वो उसको कंपाइल करके एक इमेज फाइल के अंदर कन्वर्ट कर देगा, या सॉरी एग्जीक्यूटेबल फाइल होगी या bat file, whatever it is. आप मैक पे या पीसी पे अपनी मर्जी से चला सकते हैं पाई इंस्टॉलर के थ्रू। और ये लाइब्रेरी पाई इंस्टॉलर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खास तौर पे आपकी कंपाइल्ड फाइल बनाने के लिए। अगर आप यहाँ पे पाई इंस्टॉलर लिखेंगे तो ये वन फाइल के अंदर आपको कन्वर्ट करके दे देगा। This is how you can use this. ये देखें, ये पाई इंस्टॉलर है। आप अपने पूरे प्रोग्राम को एक फाइनल प्रोग्राम के टच के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं एज ए सॉफ्टवेयर। विंडो के अंदर करना है, मैक के अंदर करना है, एवरीथिंग इज रिटन हियर, ठीक है। तो यूजिंग पाई इंस्टॉलर कैसे यूज करना है उन्होंने ये भी बताया हुआ है। अगर विंडो के लिए स्पेसिफिक है वो भी बताया, मैक के लिए करना है वो भी बताया हुआ है। So what you need to do, you just need to write down here on chat GPT, Poe या क्लाउड या आपका जो बार्ड है उसके ऊपर लिखना है। And it will take around, I would say आपके सिस्टम की स्पीड के हिसाब से ये कुछ ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, पाँच से सात मिनट के अंदर आपका सॉफ्टवेयर रेडी होगा। और आप खुद अंदाज़ा लगाएं, अगर आप ऐसे सॉफ्टवेयर बना के छोटे-छोटे अपलोड करते जाएं, लोग उसे यूटिलाइज कर सकते हैं, या आप इसे वेब ऐप के अंदर भी कर सकते हैं। So it's totally up to you आपने क्या करना है, ठीक है। समझ आ गई जी। हमारे पास फाइल्स अपलोड बन गई हैं, और वो फाइल कहाँ पे, अगर आप गौर करें तो यहाँ पे बिल्ड की, डिस्ट की और स्पेक की फाइल बनी है। अगर आप बिल्ड में जाएं तो आपके पास ये सारी चीजें पड़ी हुई हैं, बाइनरी कोड पड़ा हुआ है, लोकल स्पेस के अंदर जाएं तो ये आपके पास सारी फाइल्स पड़ी हुई हैं डिफरेंट किस्म की जो उसने बिल्ड किया है। डिस्ट के अंदर जाएं तो ये आपकी EDA software की ऐप पड़ी हुई है, और आप इसको मैक ओएस को यूज करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। ये मैक ओएस का वर्जन है, अदरवाइज आपके पास ये कंटेंट के अंदर ये EDA software यहाँ पे आ जाएगा, आप इसको यूटिलाइज करके as a stand alone file जो है वो यूज कर सकते हैं। और ये कोड जो है इस तरीके से आप प्रॉपर एक सॉफ्टवेयर के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, which is quite easy. I know it will take some time आपको चलाने के लिए, मसला क्या है, कोड अच्छा हो, चलता हो, पहले वो टेस्ट करना है, फिर आप कन्वर्ट करेंगे एक स्टैंड अलोन फाइल के अंदर। स्टैंड अलोन का मतलब यह है you don't need to install Python, you don't need to install anything, आप सिर्फ वो फाइल को रन करेंगे, आपका सॉफ्टवेयर रेडी है। और यूजुअली आई नो कि सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इतनी आसान नहीं है कि आप दो लाइनें लिखें और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट हो जाए। ये प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का कमाल है कि आपको सारा कुछ लिखा लिखाया मिल रहा है, otherwise you have to define the different classes and function. ठीक हो गया, राइट। अब आपने इससे ई एक्स ई फाइल कैसे बनानी है या आप स्टैंड अलोन रनिंग फाइल कैसे बना सकते हैं, you have to check PyInstaller library, और उस लाइब्रेरी के अंदर ये सारी चीज़ें बड़ी डिटेल में बताई हुई हैं। आप मैकबुक की फाइल भी बना सकते हैं, आप विंडोज़ की भी बना सकते हैं, आप लिनक्स की भी बना सकते हैं, आप अदर ऑपरेटिंग सिस्टम्स की भी फाइल्स बना सकते हैं। ठीक हो गया जी, ओके। होपफुली आपको ये चीज़ पसंद आई होगी। अगर नहीं आई तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, किसी को बेचने के बजाय अपने पास ये सॉफ्टवेयर ज़रूर रखें। क्लिक करें, फाइल अपलोड करें, ईडी आपके सामने, सो विद इन फ्यू सेकेंड्स, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। Let's make this software doable now.